आप सभी, मैं उन्नति मैम आपके अपने कंप्यूटरपुर से। तो आज Arranging Order का फोर्थ एपिसोड है, जिसमें आपको डिफरेंट टाइप के क्वेश्चंस करने को आज मैं बताऊंगी। इसमें आपको पिछली क्लास में हम लोग ने अल्फ़ाबेटिकल सीरीज एंड सार्थक क्रम में अरेंज करना सीखा था। ये भी कुछ इसी टाइप के क्वेश्चंस हैं। इनमें आपको क्या करना है, फर्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर रिप्रेजेंट हो गया है, तो हम इसको स्टार्ट करते हैं। इसमें कहा गया है यदि निम्न शब्दों को उसी क्रम में व्यवस्थित किया जाए जैसे वे अंग्रेजी शब्दकोश में दिखाई देते हैं, यानी कि फर्स्ट क्लास में जो मैंने आपको अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार अरेंज करना सिखाया था, सबसे पहले हम उनको वैसे ही अरेंज करेंगे। तो कौन सा शब्द तीसरे स्थान पर आएगा, तो सबसे पहले हम उनको इंग्लिश अल्फ़ाबेटिकल में ऑर्डर में अरेंज कर लेंगे, then उसके बाद बता देंगे कौन सा नंबर हम, कौन सा वर्ड हमारा थर्ड प्लेस पे आ रहा है। तो पहला है प्लेस, सेकेंड है player, three flow, fourth plaster, fifth plaque. A option है plaque, B flare, C flow, D plaster. तो इनमें से कौन सा नंबर, कौन सा वर्ड थर्ड प्लेस पे आएगा। तो सबसे पहले तो हम चेक करते हैं P L, P L, P L, P L, सब में पी एल आ रहा है और ए मोस्टली सब में आ रहा है। तो हम देख रहे हैं तो ए हमारा आ रहा है, यानी कि एल अगर हटा दें तो देखेंगे पी एल, पी एल, ये तो सबसे लास्ट में आएगा पी एल ओ वाला, ठीक। तो हमको लास्ट वाला टर्म सबसे पहले हम लिख देते हैं थर्ड नंबर सबसे लास्ट में आएगा। तो फर्स्ट पे फिर सी यहाँ पे आ रहा है फोर्थ प्लेस पर, यहाँ पे वाई है, यहाँ पे एस है, यहाँ पे क्यू है। तो हमने देखा कि सी हमारा अल्फ़ाबेट में, इंग्लिश अल्फ़ाबेट में पहले आता है, यानी कि फर्स्ट वाला पहले हो जाएगा। अब ये तो हट गया और ये लास्ट हो गया। अब इसके बाद क्या आता है, क्यू आता है या एस आता है, तो हमें पता है फिफ्थ वाला आता है, यानी कि फिफ्थ आ जाएगा, क्यू आता है। क्यू के बाद हमारा एस आता है, यानी कि फोर्थ आ जाएगा। फोर्थ के बाद सेकेंड आएगा, सेकेंड के बाद थर्ड आ जाएगा, यानी कि one five four two three. तो आपने देख लिया ये अरेंज हो चुका है। और हमसे कहा गया था प्रश्न में कि कौन सा शब्द तीसरे स्थान पर आएगा, तो तीसरे स्थान पे हमारा फोर्थ आ रहा है, तो फोर्थ शब्द कौन सा है, प्लास्टर। तो प्लास्टर हमारे डी ऑप्शन में, इसलिए D is the right answer. अब हम आते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन जो कि स्क्रीन पर आ चुका है। इसमें कहा गया यदि दिए गए शब्दों को अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित किया जाए तो कौन सा शब्द अंतिम दिखाई देगा, यानी कि लास्ट में कौन सा शब्द आएगा। पहला है डिस्टर्ब, सेकेंड है डिस्टेंस, थ्री है distilled, fourth distribution, fourth distort. A option है डिस्टर्ब, बी है distribution, C distort, D distilled. इनमें से कौन सा ऑप्शन हमारा लास्ट में आएगा। तो सबसे पहले D I S, T I S third, मतलब अगर हम देख रहे हैं सब में फोर्थ लेटर समान है, हमने ये चेक कर लिया। Then इसके आगे का फिफ्थ लेटर हम चेक करते हैं। तो पहले बताइए ओ आएगा, ए आएगा, यू आएगा या आई आएगा। तो हमें पता है सबसे पहले क्या आएगा, ए आएगा, यानी कि सेकंड वाला ऑप्शन आ जाएगा, ठीक। इसके बाद आपका क्या आता है, आई आता है, यानी कि थर्ड ऑप्शन। फिर आर आएगा, यानी कि फोर्थ ऑप्शन आपका आ जाएगा। फिर उसके बाद देखें ओ आएगा, पहले तो ओ आना चाहिए, S T O M N O P Q R, यानी कि हमारा फिफ्थ आएगा। फिफ्थ के बाद हमारा फोर्थ आएगा, फोर्थ के बाद हमारा फर्स्ट लेटर आएगा डिस्टर्ब। तो सबसे पहले आएगा आपका डिस्टेंस, देन डिस्टिल्ड, फिर डिस्टॉर्ट, फिर डिस्ट्रीब्यूशन, डिस्टर्ब। तो लास्ट हमारा क्या आ रहा है, डिस्ट्रीब्यूशन। तो डिस्ट्रीब्यूशन हमारे किस ऑप्शन में है? अंतिम शब्द हमारा हो गया डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि B is the right answer. अब हम आते हैं अपने next question, question number third, जो कि आपकी स्क्रीन पर रिप्रेजेंट है। तो देखिए थर्ड में कहा गया निम्न शब्दों में से कौन सा एक अंग्रेजी शब्दकोश में उनके क्रम के अनुसार व्यवस्थित होने पर पांचवें स्थान पर आएगा। पहला है wink, second whip, third weary, fourth wing, fifth way, six weather. तो ए ऑप्शन होगा whip, B wing, C wink, D weather. तो सबसे पहले हमको देखना है डब्ल्यू सब में आ रहा है और सेकेंड लेटर अब हम चेक करते हैं। तो सेकेंड में आई आ रहा है, इसमें एच है, इसमें ई, फिर आई, ई, ई, यानी कि पहले ई आएगा। तो ई वाले कौन कौन से ऑप्शन में, थर्ड, फिफ्थ एंड सिक्स। तो अब थर्ड, फिफ्थ, सिक्स में से कौन सा ऑप्शन हमारा पहले आएगा? तो आप देखते हैं इसमें ए है, यहाँ पर आई है, यहाँ पर भी ए है। तो ए वाले चेक कर लेते हैं, यानी कि थर्ड और सिक्स में से चेक करते हैं। तो आर एस टी, यानी कि आर वाला पहले आएगा, यानी कि थर्ड ऑप्शन आएगा, देन आपका सिक्स आएगा, थर्ड और सिक्स हो गया, फिर आपका आएगा फिफ्थ, थर्ड सिक्स फिफ्थ हमारा हो गया। अब हमारे पास बचे ये, तो विंक आएगा कि फिर इसके बाद विप आएगा क्योंकि एच पहले आता है ई के बाद, तो सेकंड हो गया। अब विंक और विंग बचा, तो एन एन सेम है, तो जी पहले आएगा, यानी कि फोर्थ एंड फर्स्ट। तो पहला फर्स्ट शब्द क्या आएगा, वेयरी, फिर वेदर, फिफ्थ नंबर पे आएगा वे, सेकंड, फिर फोर्थ नंबर पे क्या आएगा आपको विप, फिर विंग एंड विंक। तो उसमें कहा गया था पांचवें स्थान पर कौन सा आएगा, तो पांचवें स्थान पर हमारा आ रहा है फोर्थ वाला, फोर्थ कौन सा ऑप्शन है, विंग। तो विंग किस ऑप्शन में है, बी ऑप्शन में, तो B is the right answer. अब हम आते हैं अपने फोर्थ क्वेश्चन पे। इसमें कहा गया है दिए गए शब्दों को अंग्रेजी शब्दकोश के अनुसार व्यवस्थित करने के पश्चात कौन सा शब्द पांचवें स्थान पर आएगा। पहला popular, second population, third populace, fourth pope, fifth है आपका पॉपी। तो ए ऑप्शन है आपका population, B poppy, C popular, D populace, यानी कि फिफ्थ स्थान पे इनमें, फिफ्थ प्लेस पर इनमें से कौन सा वर्ड आने वाला है। तो आपने देखा कि पीओपी पीओपी सब में मैच कर रहा है, यानी कि अब हम पीओपी को हटा देते हैं, अब हम फोर्थ लेटर से स्टार्ट करते हैं। तो फोर्थ लेटर से अगर स्टार्ट करें तो हमारा फोर्थ वाला ऑप्शन ही पहले आ जाएगा क्योंकि ई पहले आता है। अब उसके बाद अगर हम चेक करें तो उसके बाद एम एन ओ पी यानी कि पी पहले आता है, यानी कि फिफ्थ आपका पहले आ जाएगा। तो फोर्थ फिफ्थ हो गया। अब हम क्या चेक करना है, पॉपुलेशन, पॉपुलर एंड पॉपुलेंस में से। तो आप देखिए पॉपुल ये सब में सेम आ रहा है। अब आता है ए, यहाँ पे भी ए आ रहा है, यहाँ पे भी आ रहा है। तो अब देखिए ए के बाद क्या आएगा, सी, यानी कि थर्ड वाला पहले आएगा, फिर आर वाला आएगा यानी कि फर्स्ट, फिर सेकंड, यानी कि four five three one two. तो four five three one two हमारा अरेंज हो चुका है। और हमसे कहा गया पांचवें स्थान पर कौन सा आएगा, तो पांचवें स्थान पर सेकंड वाला आ रहा है। सेकंड में क्या दिया है, पॉपुलेशन। पॉपुलेशन हमारे ए ऑप्शन में है, तो इज द राइट आंसर. अब हम आते हैं आज की सीरीज के last question, question number fifth, जो कि स्क्रीन पर आ चुका है। इसमें कहा गया शब्दों को अंग्रेजी शब्द, शब्दों को अंग्रेजी शब्द क्रम के अनुसार व्यवस्थित करने पर कौन सा शब्द चौथे स्थान पर आएगा। पहला शब्द है अनसीन, सेकंड अनसीम, थर्ड आपका दिया गया है, थर्ड आपको दिया गया है अनसेफ, फोर्थ है अनसाउंड, फिफ्थ है आपका अनसे। तो ए ऑप्शन होगा अनसीन, बी अनसे, सी अनसीम, डी अनसाउंड। तो सबसे पहले आप देखिए कि अन U N S, U N S सब में सेम है। तो अब हम फोर्थ लेटर से स्टार्ट करते हैं। तो फोर्थ लेटर आप देखिए फिफ्थ वाले में ए आ रहा है, यानी कि, और इसमें भी आ रहा है थर्ड वाले में। अनसेफ लिखा है, वहाँ पे अनसे लिखा है, तो एफ पहले आता है, यानी कि थर्ड वाला पहले आएगा, उसके बाद फिफ्थ वाला पहले आएगा, यानी कि थर्ड और फिफ्थ हो गया। अब हमारे पास बचे क्या, फोर्थ वाले में से। अब देखिए ई पहले आता है, तो थर्ड फर्स्ट एंड सेकंड में से चूज करना होगा, यानी कि ई इसके बाद ए आ रहा है, तो सेकंड वाला होगा, फिर फिफ्थ वन होगा, देन लास्ट में फोर्थ आएगा क्योंकि ओ बाद में आता है। तो three five two one four ये हमारा अरेंज हो गया क्रम। अब चौथे प्लेस पर कौन आ रहा है, वन वाला। तो वन क्या है, अनसीन। अनसीन हमारे किस ऑप्शन में आ रहा है, ए ऑप्शन में, तो A is the right answer. तो ये थे आपके आज की सीरीज के कुछ क्वेश्चंस। तो इस टाइप के क्वेश्चंस की आप प्रैक्टिस कीजिएगा। अगर कोई क्वेरी हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर सकते हैं। Thank you class.